नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इन्वेस्टिंग क्लब में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको Larsen & Toubro कंपनी का Chart Analysis करके बताएंगे क्या आपको इस कंपनी में निवेश करना चाहिए या अभी आपको इसमें निवेश नहीं करना चाहिए। दोस्तों, Larsen and Toubro infrastructure, power development and heavy engineering के क्षेत्र में काम करने वाली कंपनी है। इसकी गिनती जो है दुनिया की पाँचवीं सबसे बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में काम करने वाली कंपनियों में होती है। दोस्तों, कंपनी के बिजनेस के बारे में बात करें तो जो कंपनी का 50% जो रेवेन्यू है वह इंफ्रास्ट्रक्चर से आता है। कंपनी इसमें जो है बिल्डिंग हो गया, फैक्ट्री, ट्रांसपोर्टेशन जैसे बुलेट ट्रेन वगैरह हो गया, उनका निर्माण का काम करती है। साथ ही साथ जो मेट्रो प्रोजेक्ट है उसके निर्माण का काम करती है। इसके अलावा जो है यह कंपनी हेवी सिविल इंफ्रा जैसे जो बड़े-बड़े ब्रिज वगैरह बनाने होते हैं उन सभी का काम करती है। इसके अलावा यह कंपनी वाटर ट्रीटमेंट का काम करती है। कंपनी इसके अलावा जो पावर है इसमें coal and gas, thermal power plant इसके कंस्ट्रक्शन का निर्माण का काम करती है। हैवी इंजीनियरिंग के क्षेत्र में बात करें तो यह न्यूक्लियर पावर प्लांट हो गया और जो बड़े-बड़े शिप वगैरह हो गया उनके पार्ट्स कंपोनेंट बनाने का काम जो है यह कंपनी करती है। इसके अलावा यह कंपनी जो है वह डिफेंस के क्षेत्र में भी काम करती है। डीआरडीओ के साथ जॉइंट वेंचर करके यह डिफेंस एरोस्पेस का निर्माण का काम करती है। दोस्तों, बता दें वर्तमान समय में भारत सरकार जो है डिफेंस के क्षेत्र में आत्मनिर्भर होने के लिए बहुत सारे प्रयास जो है वह कर रही है और इसमें मेक इन इंडिया के तहत जो है यह जो डिफेंस इक्विपमेंट है उसके निर्माण के लिए शुरुआत जो है वह की है कंपनी। इसके अलावा जो है फाइनेंशियल सर्विस, जैसे आपने L and T mutual fund का नाम सुना होगा, उसके उस क्षेत्र में भी यह कंपनी काम करती है। इसके अलावा जो है जो बड़े-बड़े हाईवे वगैरह हो गया, मेट्रो पावर प्लांट, इन सभी का निर्माण का काम करती है। तो चलिए दोस्तों, अब कंपनी का Chart Analysis की बात कर लेते हैं। दोस्तों, ये आपके सामने कंपनी का जो है वीकली चार्ट जो है वह ओपन है। वीकली चार्ट में आप देख सकते हैं जब मार्च अप्रैल में इसमें गिरावट आई थी तब यह शेयर जो है कुछ आठ सौ रुपये के आसपास था और वहाँ पर जो है एक कंसंट्रेशन किया। उसके बाद ये हज़ार रुपये का लेवल जो है उसने ब्रेकआउट दिया। उसके बाद सीधा यह शेयर जो है करीबन सोलह सौ रुपये तक बढ़ गया था। दोस्तों, सोलह सौ रुपये इस शेयर के लिए ऑल टाइम हाई का लेवल था और यहाँ पर से यह टकरा कर वापस नीचे आया करीबन तेरह सौ पचास रुपये के लेवल के आसपास। उसके बाद यहाँ पर जो है कंसंट्रेशन जो है कर रहा है, लेकिन इस हफ्ते और इसके पहले वाले हफ्ते में एक ब्रेकआउट आया था।
आप अगर इसका डेली चार्ट जो है वह ओपन करें तो आप पाएंगे यहाँ पर जो है शेयर के लिए ये जो चौदह सौ पचास रुपये का लेवल है, अभी इस शेयर के लिए जो है एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। यानी अगर आपको इस शेयर में ख़रीदारी करनी है तो ये चौदह सौ पचास रुपये का जब लेवल टूटेगा, अगर यह शेयर जो है इसके ऊपर जो है क्लोजिंग दे देता है, उसके बाद जो है आपको इसको ख़रीदना है। साथ ही साथ अगर आप इसमें देखेंगे तो ये एक राउंडिंग बॉटम जो है उसका भी फॉर्मेशन जो है कर रहा है और यहाँ पर ये वाला एरिया जो है एक असेंडिंग ट्रायंगल का भी निर्माण कर रहा है। अगर ये चौदह सौ पचास रुपये के ऊपर यह शेयर जाता है तब आपको इसमें ख़रीदारी जो है कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो है ये जो सोलह सौ रुपये का लेवल है वह कंपनी के लिए जो है एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। अगर बात करें इसमें, अगर आप आर एस आई लगा कर देखेंगे डेली चार्ट में तो ये आर एस आई जो है वह पॉजिटिव की तरफ मूव कर रहा है और ये जो अबव सिक्सटी जो है वह सिक्सटी के पास जो है वह ट्रेड कर रहा है। यानी अगर आप इसमें लॉन्ग ट्रेड जो है वह कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप इसके चार्ट में मूविंग एवरेज लगाकर देखेंगे तो ये शेयर जो है वह 200 पीरियड मूविंग एवरेज के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर जो 100 पीरियड का मूविंग एवरेज था उसके पास आया, लेकिन वहाँ पर से कंसंट्रेशन जो है वह कर रहा है। और साथ ही साथ ये जो 20 पीरियड का मूविंग एवरेज है और जो 100 पीरियड का मूविंग एवरेज है वे एक साथ जो है कोलाइडेड हो रहे हैं। दोस्तों, अगर आप इस शेयर को अभी खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर जो स्टॉप लॉस आएगा वो करीबन तेरह सौ पचास रुपये के आसपास आएगा। और इसमें अगर टारगेट की बात करें तो इसमें ये जो पंद्रह सौ पचास रुपये का लेवल है वहाँ तक यह शेयर जो है जा सकता है। अगर यहाँ पर से जो ब्रेकआउट देता है तब जो है इसमें और ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर।